जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे भाग्य पर ग्रहों का असर होता है ठीक जियोतिश शास्त्र के अनुसार हमारे नाम के शुरुवाती अक्षर भी हमारे भाग्य पर बहुत प्रभाब डालते हैं आज हम उन लोगों की बात करेंगे जिनका नाम मा से शुरू होता है नाम के आधार पर ही लोग नाम के अक्षरों के ग्यान से आपके पास आने वाली संपत्ति तक के बारे में सटीक बता लेते हैं वहीं कई ज्योतिश इसे ज्योतिश कला का ही एक भाग मानते हैं चुकि नाम वास्तों में आपके राशी की पहचान करता है साथ ही आपके नक्षत्र की भी जानकारी देता है ऐसे में आपके पास आने वाले धन से लेकर व्यक्तित्त तक की कई बाते ही बता आई जा सकती है जिन्वित्ति का नाम मा अ क्षर से शुरू होता है और मुख रूप से सिंघ राशि के जातक होते हैं समानिता मा यह collaboration एक ही स्थिती के दो पहलू हैं क्योंकि कई बार लोग सिंग राशि ना हो कर भी माक्षर से अपना नाम लिखते हैं माक्षर के जातकों के बारे में कहा जाता है कि ऐसे लोग बहुत अच्छे गुनवाले होते हैं बहुत ही तेजस्ती और उर्जावान होते हैं कहते हैं कि ये हमेशा ही किसी अनजाने विक्ति की साहिता के लिए तत पर रहते हैं जिसके तहट उनके भाग में नौकरी विविसाय जैसे योग भी बनते हैं साथी घर में उनके अच्छे विवहार को लेकर घर में सुक्षानती भी बनी रहती है अगर इनके खास्यत की बात की जाए तो इनकी personality और destiny दौनों को प्रभावित करता है ऐसा कहा जाता है कि आपका नाम आपके अतीत वर्तमान और भविश को भी समाहित किये हुए है M को अंक 4 के बराबर माना जाता है अंक 4 साहस बुद्धी और मेहनत को दर्शाता है जिन लोगों के नाम की शुरुवात माख्चर से शुरू होती है वे बेहत बफादार किसम के होते हैं ये पारंपरिक और उच्चनेतिक मुल्यों में विश्वास करने वाले होते हैं वही ये अपने जीवन में बहुत अनुशासित होते हैं और इमानदारी से कभी समझाता नहीं करते हैं साथ ही ये बहुत ही मेहनती और अपने भविश्य को सुधारने का प्रत्न करते हैं अगर इनके करियर की बात की जाये तो ये अपने करियर के लेकर बहुत फोकस होते हैं और आने वाले हर चुनावटियों को डटकर सामना करते हैं कहते हैं इनके love relation के बारे में कि ये जल्द ही किसी के प्यार में नहीं पड़ते इन्हें खुद को express करने और दोसों के सामने खुलने में थोड़ा वक्त लगता है ये किसी को approach करने में भी थोड़ा समय लगाते हैं लेकिन ये जिस से भी प्यार करते हैं उसके साथ हमेशा खड़े रहते हैं ये अपने करीबी और दोस्तों के लिए भी दूस मुसर लड़ जाते हैं कहते हैं ये जो एक बार ठालने तुसे पूरा करके रहते हैं और इनमें आत्मी विश्वास की कमी नहीं होती ये उन लोगों में से हैं जो बदलाव आने का अंतजार नहीं करते बलकि खुद बदलाव लाने में यकीन लगते हैं माक्षर नाम वाले लोग बहुती सम्वेदन शील और भावक किस्म के होते हैं ऐसे लोगों का एक नगारात्मक पहलू यह होता है कि अगर दूसरे अपनी हद पार करते हैं तो फिर ये अपना आपा खो बैठते हैं कभी-कभी इन अच्छरों के लोग बिना सोचे समझे कदम उठा लेते हैं एम नाम वाले लोग हर छोटी मोटी बात को तिल से लगाते हैं ये लोग हद से जादा सम्वेदन शील होते हैं अगर एक बार इनका दिल तूट जाता है तो ये लोग उससे जल्दी वापस नहीं उवर पाते हैं तो ऐसे ही विशित्र और ऐसे ही विशित्र कहनियों के लिए नेक्स एन स्पेश्यल को सब्स्क्राइब करें नेक्स एन स्पेश्यल से भी शेक चोहन